एक किस्सा सुनाता हूँ। कुछ दिन पहले की बात है, मैं सवाई माधोपुर गया था। मैं वहाँ अक्सर जाता हूँ। तो वह जंगलों के बीच में, जो रणथंभौर फॉरेस्ट है, उसके बीच में एक किला है और उसके ऊपर एक बहुत ही प्राचीन, बहुत ही सुंदर, बहुत ही माने हुए गणेश मंदिर है। मैं वहाँ बहुत मानता हूँ और अक्सर वहाँ दर्शन करने जाता हूँ। तो हमारी गाड़ी जंगलों से गुजर कर उस किले तक जाती है। सभी गाड़ियाँ, सभी लोग वैसे ही जाते हैं। और बाहर एक बोर्ड लगा होता है जंगल के कि कृपया कोई भी गाड़ी रास्ते में ना रोके, ना गाड़ी से उतरे, जंगली जानवरों का खतरा है। पर अनोखी बात यह है कि उस पूरे रास्ते में कोई भटका हुआ कुत्ता भी अक्सर नजर नहीं आता। कई बार तो उस बोर्ड को देख के हँसी आती है, पर प्रकृति बहुत सुंदर है अंदर, घने जंगल, पहाड़, तो अक्सर रुकने का मन करता है और लोग रुके भी होते हैं, फोटो खिंचवा रहे होते हैं। जानवर नहीं दिखा, कम से कम सोशल मीडिया पर एक बढ़िया से पिक्चर तो डालते। तो ऐसे ही जब मैं आखिरी बार जा रहा था तो एक दंपति एक जगह पर खड़े होके एक तीसरे व्यक्ति से अपनी फोटो खिंचवा रहे थे। तीनों एक ही बाइक पे आए हुए थे। ठीक है, कोई बात नहीं, नॉर्मल सी बात है, कोई इतना खतरा है नहीं, खाली बोर्ड लगा हुआ है। फिर कुछ घंटे बाद जब मैं दर्शन करके वापस आ रहा था, उस जगह से कुछ ही मीटर दूर पर हमें एक शेर नजर आया। जंगल के बाहरी हिस्से में जंगल खत्म होने वाला है, जहाँ पर जरा सा भी जंगली जानवर कभी नजर नहीं आता, वहाँ पर शेर नजर आ गया। इतना अचंभा हुआ, विश्वास ही नहीं हुआ कि शेर कहाँ से आ गया। कोर जोन में तो शेर दिखता नहीं आसानी से। फिर मुझे एहसास हुआ कि अगर वो दंपति इस समय खड़े होते या शेर उस समय आ जाता, इस समय आया तो उस समय भी आ सकता था, तो क्या होता? अचानक से उनका जीवन एक क्षण में पूरा बदल जाता। शेर को देखकर पहले तो उन्हें यकीन ही नहीं होता कि ये क्या हो गया, और मृत्यु के डर से ही उनकी मृत्यु हो जाती या उनमें से एक की मृत्यु हो जाती। पूरा जीवन एक क्षण में खत्म हो जाता, एक फोटो खिंचवाने के लिए खत्म हो जाता, जो बड़ी साधारण सी चीज लग रही थी, जिसके होने के चांस नेग्लिजिबल लग रहे थे, पर वो हमें लग रहे थे। उन चांसेस को शेर इवेल्युएट नहीं करता। उसका मन है वो राजा है जंगल का, जब मर्जी जहाँ पहुँच जाए, और पहुँच भी गया। तो दोस्तों, ये किस्सा मैंने इसलिए सुनाया है, जो मोमेंट ऑफ ट्रूथ होता है ना, जब जीवन एक सच हमारे सामने लाकर अचानक से खड़ा कर देता है, तो जो भी हमारी सोच होती है, अजम्पशंस होती है कि ये होगा, ये नहीं होगा, इसके चांस ज्यादा, इसके चांस कम है, ये तो आजकल हो ही नहीं रहा है, मेरे साथ ये कभी नहीं हो सकता, ये सब ख्याल एक क्षण में टूट के बिखर जाते हैं। हम नंगे हो जाते हैं इस दुनिया के सामने, हम उसको हजम ही नहीं कर पाते। इसलिए इस सच को कड़वा कहा जाता है। जैसे वो वार्निंग बोर्ड बाहर लगा हुआ था ना, जिसको सब लोग इग्नोर करके जा रहे थे, हंस रहे थे, ऐसे ही जीवन हमें निरंतर वार्निंग देता है। हमारे आमने सामने चीजें हो रही होती है, घटनाएँ घटित हो रही होती हैं, पर हमारा ध्यान उन पर जाता ही नहीं। ज्यादातर लोग जब शमशान घाट जाते हैं किसी जान पहचान वाले को, रिश्तेदार को विदा करने के लिए, उनमें से भी ज्यादातर लोगों का दिमाग चल रहा होता है, मैं कब यहाँ से फ्री होऊँगा, नहा धो के काम पर जाऊँगा, कितनी गर्मी हो रही है, धुआँ उठ रहा है। और बाकी बचे हुए लोगों का खाने पर ध्यान होता है, इतनी मेहनत कर ली, अब कुछ खाने को मिल जाए, इन लोगों ने क्या बनवाया है।
पूरी छोले बनवाए या नान बनवाए हैं। कोई भी ये नहीं देखता कि जीवन की असली औकात क्या है। उस एक स्थान पर जहाँ वो चिता जल रही होती है, आज तक न जाने कितनी हज़ारों चिताएँ जल गई। कोई व्यक्ति नज़र आ रहा है वहाँ पर? सालों साल की कहानी जीने वाले हज़ारों लोग, अलग जाति, अलग सोच, अलग जीवन, अलग कहानी वहाँ पे समा गए, गायब हो गए। दिखता है ये सच, परफेक्ट पिक्चर लेके जी रहे हैं तो भी हम दिमाग में जीवन की। कुछ बुरा नहीं होगा, मृत्यु नहीं हो सकती किसी की। होगी तो बिल्कुल समय से होगी, पिचासी के बाद होगी। फिर हम सच को बुरा बताते हैं, कड़वा बताते हैं, नकारात्मक बताते हैं। फिर सच हमें तोड़ देता है। जो सच है, इस दुनिया की सच्चाई है, जीवन का तरीका है, जो मौजूद है, उससे हम घृणा करते हैं, नफरत करते हैं, उसको बर्दाश्त नहीं कर पाते, टूट के बिखर जाते हैं। आपने देखा किसी ने किसी को धोखा दे दिया सालों के रिश्ते के बाद भी। खूब गालियाँ दोगे, बुराइयाँ करोगे, या उसी इंसान में नुक्स निकाल दोगे, इसमें कमी थी। पर यह एहसास नहीं करोगे कि ऐसा हो सकता है इस दुनिया में। और जिस दिन आपको किसी से धोखा लगा, डिसबिलीफ में आ जाओगे, मुझे धोखा कैसे लग गया, मैं अच्छा इंसान हूँ, मैंने ये किया, उसने ये वादे किए, धोखा लग गया, सालों साल खराब कर दोगे। मैं ये नहीं कहता कि दुखों को देखकर दुखी ही रहो, कि जीवन में दुखी दुख है, सुख भी है, पर जीवन से भागो मत, बचो मत, झुटलाओ मत, नकली दुनिया में मत जियो, सपनों की दुनिया में मत जियो, परफेक्शन की दुनिया में मत जियो कि जीवन किसी और दुनिया में चल रहा है और मन में कोई और दुनिया चल रही है, जो सच्चाई है ही नहीं, मायावी दुनिया है, जहां सब कुछ परफेक्ट होना चाहिए, गलती की गुंजाइश नहीं है, आप अमर हो, आप खुश हो, परफेक्ट हो, फेमस हो, पैसा है, रिश्ते हैं, नाते हैं, सब सही चल रहा है। वो जीवन नहीं है, वो सिर्फ आपको तोड़ने का जरिया है। जब भी हम किसी को दुखों में देखते हैं, बीमार देखते हैं, सफर करते हुए देखते हैं, आँखें मूंद लेते हैं और सोचते हैं मैं तो भगवान का भैया हूं, भगवान का बच्चा हूं, मेरे साथ कुछ बुरा नहीं हो सकता। या फिर डरने लगते हैं कि ये मेरे साथ ना हो जाए, anxiety पैदा हो जाती है, हेल्थ anxiety, डेथ anxiety, हर बुरी चीज की anxiety पैदा हो जाती है, वो ट्रिगर बन जाता है, उससे डरने लगते हैं पूरे जीवन पर्यंत। वो डर भी यही दिखा रहा है आपकी मानसिक कमजोरी, सच को ना अपना पाने की बेवकूफी, मूर्खता, इमेच्योरिटी, या फिर खुद में विश्वास की कमी होना कि मैं किसी भी चीज का सामना करके, किसी खराब विषय का सामना करके आगे बढ़ सकता हूं, उसे ही हम डर कहते हैं। तो या तो अंधे हो जाओगे या डरने लगोगे, दोनों ही गलत है। आपको तो सिर्फ उस सच को अपनाना है, समझना है, गहराई से नहीं तो सतही रूप पे समझना है कि ये होता है, ये सच है, दुनिया परफेक्ट नहीं है, ये चीजें होती हैं, हो सकती हैं, मुझे आज में जीना है, आज भी जीवन को एंजॉय करना है, जो सहूलियतें मिली हैं वो भी काम की हैं, सब कुछ आना जाना है, कुछ भी परमानेंट इस दुनिया में, इस जीवन में नहीं है। सपनों की दुनिया में नहीं जीना, आज में जीना है, इस क्षण में जीना है, जो जीवन मिला है उसमें जीते चले जाना है और खुश भी रहना है। डरना किस चीज से? जब शरीर ही एक दिन खत्म हो जाना है, करोड़ों लोग आज तक जो जीते आए उन सबका खत्म हो गया, आने वालों का भी खत्म होगा, तो क्या डरना है? खात्मा तो तय है हर विषय, हर वस्तु, हर चीज का।
जो भी इस दुनिया में मौजूद है, सूक्ष्म नहीं है, वो सब मर जाने हैं, सब मिट जाने हैं। उनका डर कैसा है? इस सच को अपनाना है और जीवन को अच्छे से जीना है, जीवन को वसूलना है, सौ प्रतिशत एक जगह मौजूद रहना है, एक समय में मौजूद रहना है, रिश्ते नातों को अच्छे से निभाना है, खुशियों को भोगना है, ताकि बाद में गम ना हो, बिछड़ना तय है। तो सच को हम बुरा क्यों मानते हैं? Why is truth seen as a negative connotation? दोस्तों, सच का सामने आना पता है कैसा है? कि आपके पास एक ऐसा शीशा है जो सिर्फ आपकी तारीफ करता है, सिर्फ आपको बहुत सुंदर दिखाता है। आते हैं ऐसे शीशे जो सिर्फ हमें बिल्कुल पतला दिखाते हैं, इस जिनमें बहुत अच्छे लगते हैं, आते हैं ना शीशे, वो लगा लो। अपनी सेहत का, अपने शरीर का सही एहसास ही नहीं होगा, उसमें देखकर खुश होते रहोगे। फिर एक दिन वो शीशा टूटता है और पीछे निकलता है एक बिल्कुल सही शीशा। उसके बाद बिल्कुल सही शीशा लगाते हो, एक्चुअल शीशा लगाते हो, तो खुद को देखकर घबरा जाते हो, परेशान हो जाते हो। ये मैं हूं, मैं ये नहीं हूं, मैं तो वही था। तो ऐसे नकली शीशों के चक्कर में, माया जाल में फंसना ही क्यों? शुरू से शुरू से ही सच को अपना कर चलो, उसका हाथ पकड़ कर चलो। और मॉडर्न डे की बात करें तो जैसे इंस्टाग्राम पर से सारे फिल्टर हटा दोगे ना इमेज पर से, खुद को ही नहीं पहचान पाओगे। और वो फिल्टर क्यों लगा रखे हैं? खुद को परफेक्ट दिखाने के लिए, परफेक्शन की मूर्ति दिखाने के लिए। जो मैं सोचता हूं मैं होना चाहिए हूं, वो दिखाने के लिए वो फिल्टर लगाते हो। क्या हाथ लगेगी बाद में? निराशा ही हाथ लगेगी, इनसिक्योर रहोगे खुद को देखकर। तो क्यों जी रहे हो इन फिल्टर्स पे? जो सच है उस पर जियो ना, उसके सहारे जियो, उसका हाथ पकड़ के जियो। वही जीवन है, सच ही जीवन है, जीवन ही सच है। तो दोस्तों, इस बात को समझना बहुत जरूरी है कि हम सब लोग इमेजिनेशन में जी रहे हैं, सोच में जी रहे हैं, ना कि इस दुनिया में कि मैं कैसा होना चाहिए हूं, परफेक्शन क्या है, मेरे अंदर परफेक्शन होनी चाहिए, जीवन में परफेक्शन होनी चाहिए। और सच को देखकर कहते हैं तू झूठा है, क्योंकि जैसा मैं चाहता हूं तू वैसा नहीं है, इसलिए तू झूठा है, तू गलत है। इसलिए ही सच हमें तोड़ देता है, इसलिए ही सच इतना ताकतवर भी बन जाता है और नकारात्मक भी बन जाता है। और सबसे बुरा कारण है कि हम सच से डरते हैं, सच से टूट जाते हैं, कि हम लोग अपने कंफर्ट जोन में जीना चाहते हैं, हम उस कब्र में पड़े रहना चाहते हैं जो हमने अपने लिए खुद बनाई है कि मैं आराम से पड़ा हूं, मुझे इससे हिलने की जरूरत ना पड़े। एक डेड बॉडी की तरह, मृत इंसान की तरह उस कब्र में पड़े होते हैं। सिर्फ कुछ बहुत अच्छा हो जीवन में, कोई बहुत बड़ा अच्छा बदलाव आए तो उठूंगा, वरना मैं इसी जगह यहीं स्थिर रहना चाहता हूं, परेशान मत करो कोई मुझे। ये आपकी इच्छा रहती है, इसलिए छोटी छोटी बातों पर, छोटे छोटे विषयों पर तनाव खा जाते हो, परेशान हो जाते हो। शेर वाला एग्जाम्पल तो बहुत बड़ा एग्जाम्पल है, हम तो छोटे छोटे बदलावों से परेशान हो जाते हैं। तो सच को ना एक्सेप्ट करने का, ना मानने का सबसे बड़ा कारण है कि हम बदलना नहीं चाहते, हम बदलावों से डरते हैं, कंफर्ट जोन में जीना चाहते हैं, डिस्कंफर्ट नहीं झेलना चाहते, नई शुरुआत नहीं झेलना चाहते, वो एडजस्टमेंट्स नहीं झेलना चाहते, खुद को पिक्चराइज नहीं कर पाते संघर्षों को झेलकर आगे बढ़ते हुए। इतने कमजोर हैं हम, इतनी कमजोर मंशा है हमारी। अरे आज जो आपका कंफर्ट जोन है, कल वो भी कुछ नया था, स्कूल के मित्र बिछड़े तो कॉलेज के मित्र मिले, कॉलेज के मित्र बिछड़े जीवन साथी मिला, परिवार बढ़ा। जीवन तो बदलता ही रहेगा, पुराना जाएगा तो नया आएगा। नई शुरुआत करना ही जीवन है, वरना आप एक मृत शरीर हो, कुछ भी नहीं हो। तो किस बदलाव से डर रहे हो? क्यों डर रहे हो बदलाव से? बदलाव ही जीवन को एक्साइटिंग बनाते हैं, कहानी को शेप देते हैं, कहानी को मतलब देते हैं, वरना आप एक जिंदा लाश हो। एक और रियल लाइफ एग्जांपल देता हूं। बहुत से लोग जो लोन पर डिफॉल्ट करते हैं, सब नहीं, बहुत से लोग, वो जब लोन ले रहे होते हैं ना, उनको मन में अंदर ही अंदर एहसास होता है कि शायद मैं इस लोन की भरपाई ना कर पाऊं। मन में एक घबराहट सी होती है कि मैं इसको भरने के काबिल नहीं हूं, लेकिन आज की जो जरूरत है, आज की जो सहूलियत है, वो उनको अंधा कर देती है कि नहीं ले ले यार, आज तो इज्जत बच जाएगी, आज तो गुजारा चल जाएगा, आज तो काम चल जाएगा। अपनी बर्बादी को भविष्य पर डाल देते हैं, चाहे वो दस गुना बढ़ जाए। फिर एक दिन जब अगले महीने की किस्त भरने की हैसियत नहीं रहती, तब उन्हें एहसास होता है कि क्या हो गया। जब जीवन का कोई बहुत बड़ा हिस्सा, जैसे घर, दुकान, मकान, कुछ भी है, वो जाने वाला होता है उस लोन के बदले, तब एहसास होता है मैंने क्या कर दिया। उस समय दो रोटी में गुजारा चला लेता, घर तो रह जाता। तो सच को डिले क्यों करना, आज ही मान लो, आज ही एक्सेप्ट कर लो ना। जो झटका बाद में लगना है बहुत कम होके लगेगा, मौके छिनेंगे नहीं। तो दोस्तों, जीवन में अवेयर रहो, आंखें खोलकर जियो, ऑब्जर्व करके जियो, जीवन कैसा चल रहा है, जीवन है क्या, सच्चाई क्या है, टेम्परेरीनेस सच्चाई है, अस्थाई होना सच्चाई है, मृत्यु सच्चाई है, बिछड़ना सच्चाई है। टेम्परेरी है तभी हर चीज की वैल्यू है, वरना वैल्यू ही नहीं होती। और जीवन में कभी भी किसी भी क्षण कुछ भी हो सकता है, उसके लिए तैयार रहो। डर के तैयार मत रहो, मुक्त होकर तैयार रहो। खुद को किसी भी चीज से बांधो मत, इंजॉय करो, वसूलो, अपने कर्म करो, अपनी जिम्मेदारियां निभाओ और मुक्त हो जाओ, मुक्त होकर जीते रहो। नदी की तरह बहते जाओ, जहां ही दुनिया लेकर जा रही है आप चलते जाओगे, समुद्र में तो आपको मिल ही जाना है। और समुद्र में मिलके आप छोटे नहीं बड़े ही होगे। आज इस क्षण में जहां जी रहे हो वहीं जियो, जो परिस्थिति है उसी में जियो, जो बुराइयां हैं उनमें ही जियो, जो अच्छाइयां हैं उनमें ही जियो। सपनों की दुनिया में जीना छोड़ दो कि जीवन ऐसा होना चाहिए, परफेक्ट होना चाहिए, कोई कमी नहीं होनी चाहिए, मैं भगवान का बच्चा हूं, मेरे साथ कुछ गलत नहीं हो सकता, मैं मर नहीं सकता, ये नहीं हो सकता, बीमारी नहीं हो सकती, नौकरी नहीं जा सकती, मैं फेल नहीं हो सकता। उस नकली घटिया दुनिया में जीना छोड़ दो तो जीवन में झटके कम लगेंगे, चीज़ों को एक्सेप्ट कर पाओगे, आगे बढ़ पाओगे, सही कदम बढ़ा पाओगे, सही फैसले ले पाओगे, निडर बनोगे, डिटैच्ड बनोगे, आध्यात्मिक भी बनोगे। यही मकसद था इस वीडियो को बनाने का, इन बातों को समझाने का। Thank you and all the best.